खिलवार करने से भी नहीं चूपते आपको बताते हैं ये मिलावट खोर कैसे बनाते हैं दूद ये है शैंपू जो नहाते वक्त काम आता है लेकिन इससे दूद भी बनता है कैसे बस देखते जाईए ये तीनों शक्स दूद बना रहे हैं इसके लिए पहले एक बड़े से बरतन में थोड़ा सा शैंपू डाला और फिर रिफाइन डॉयल देखते ही देखते ही ये मिक्स्चर सफेद पेस्ट में बदल गया फिर इसमें मिलाया गया आधा किलो दूद इसे गाढ़ा करने के लिए चीनी का बुरादा मिलाया गया और फिर एक बाल्टी पानी लो बन गया दूद आधा किलो दूद दस किलो में बदल गया ऐसी ही जगों से हजारो किलो नकली दूद हलवाईयों के यहां पहुँचता है और फिर इससे बनती हैं मिठाईया अब सुनिये ये लोग ये काम क्यों करते हैं सब देखो अब एक तो नौकरी तो है इना जी और दूसरी एक और बात अब दूद के रेट कम मिलने हैं और कैसे भी दूद हमने के बनानों सुरू करते हैं अब कम पैसा में ज्यादा दूद बन जावें और वाते अपना यह भी मिला दें असली भी मिला दें दोनने मिला कर बेग दें ग्रावटी सही आजाए और कोई पैचानी ना सके उतनों ही माववा निकले उतनों ही घी बने हो यामे हम तो सब जगे ऐसी बना में और ऐसी बेग दें हाँ दिवारी पैसा बहुत ज़्यादा बड़ जावे तो असली दूद कहां ते लाँ है अब हलवाई मांगें तो हलवाई यहन को भी ऐसी दूद दे में वो तो खुद के में जी ऐसो ले आओ कहीं से भी लाओ जी दूद हमाई पूरती करो तो ऐसी पूरती करनी पर है सब कितने देर में ये करीब 10 किलो दूद बन जाता है आपका दूद बनाने का एक और फार्मूला है इन मिलावट खोनों के पास और इन है इसके लिए आधा किलो दूद की भी ज़रूरत नहीं इजी है न जो हम आप कपड़े धूने के लिए इस्तेमाल करते हैं यहाँ इसका इस्तेमाल दूद बनाने के लिए हो रहा है साथ में है सिंगहारे का आटा, रिफाइन डॉयल, खाने का सोडा, मिल्क पौडर, ग्लुकोज और थोड़ी सी इलाइची कपड़े धुने की बाल्टी में बारी बारी से ये सब मिलाया गया यहाँ इस सारे सामान को फेटने के लिए एक मशीन भी है ताकि नकली दूद को देख कर पहचाना ना जा सके ऐसे एक एक घर में हर रोज सौ किलो तक नकली और जानलेवा दूद बन कर बाजार में पहुँचता है यह सारा दूद हलवाई के हां मिठाई बनने के लिए ही नहीं जाता हमारे और आपके घरों में भी पहुँचता है चाय बनाने से लेकर बच्चों को पिलाने तक के काम आता है लेकिन इन्हें इस सब से क्या मतलब अपनी जेब गर्म होनी चाहिए चाहे कोई मरे या जीए क्या नाना रस्ते में जितनी भी परेशानिया होती है सब पैसे के बल पर सौल हो जाती है पहँचान करकर कोई नहीं बता सकता ये दूद असली है के नकली है इसमें मुनाफ़ा भी बहुत अच्छा है तो आभी बन जाता है चाय बना के पीजिये दूद वैसे तो ये काला धंदा साल भर चलता है लेकिन दिवाली के वक्त जब दूद की मांग आसमान चूरे ही होती है तब इस गोरक धंदे में और तेजी आजाती है कमाल ये है कि दूद की गुनवत्ता मापने वाली ये मशीन भी कई बार इनके आगे नाकाम हो जाती है बिना मिलावट के दूद की ग्रेविटी 26 आनी चाहिए लेकिन मिलावट इस तरह से होती है कि नकली दूद की ग्रेविटी भी 26 के आसपास होती है कभी कभी तो 28 भी हो जाती है और अफसोस जनता समझती है कि ये तो प्योर दूद से भी प्योर है सफेद दूद का काला कारूबार ये सिलसला चला तो सालों से आ रहा है लेकिन खास करके दिवाली के वक्त में इनकी मांग काफी बढ़ जाती है और इससे बने मेवे और मिठाईयां हमारे और आपके घर में पहुंचती है इसका कारूबार करने वाले लाखों का मुनाफ़ा कमाते हैं बिना इस बात के फिक्र किये कि हमारे और आपके सिहत पेसका कितना बुरा असर हो रहा है बुलन शहर से मनीश और मदलाल के साथ शारिख खान इंडिटीवी इंडिया